नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TECHNICAL GYAAN में Surender singh adhikari के साथ। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है दोस्तों। वो टॉपिक है हमारा simple easy conversion Fahrenheit to Celsius में और Celsius to Fahrenheit में। दोस्तों वैसे तो इसमें काफ़ी सारे फार्मूले हैं, लेकिन मैं आज आपको बहुत ही सिंपल और एक इजी formula बताने वाला हूं जिसके द्वारा आप इस कैलकुलेशन को बहुत ही जल्दी निकाल सकते हैं। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं Fahrenheit to Celsius और Celsius to Fahrenheit. तो दोस्तों आप, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो दोस्तों जो सिंपल ट्रिक है वो ये है, सपोज अगर मैंने डिग्री Celsius निकालना है तो इसके लिए मेरा formula होगा F माइनस बत्तीस अपॉन वन पॉइंट एट। तो दोस्तों ये मेरा formula है डिग्री Celsius को निकालने का। तो दोस्तों आइए मैं एक बार आपको निकाल के दिखाता हूँ। सपोज मेरा, मैंने 122 डिग्री Fahrenheit निकालना है, माइनस बत्तीस अपॉन वन पॉइंट एट। तो आइए दोस्तों हम इसको माइनस करते हैं। तो देखिए दोस्तों ये one twenty two minus thirty two, फिर इसे हम डिवाइड कर देंगे 1.8 से, 1.8। तो दोस्तों ये मेरा आ गया 50 डिग्री Celsius, 50 डिग्री Celsius. यहाँ पे जो मेरा डिग्री Celsius निकला दोस्तों, ये मेरा, ये निकला मेरा 50 डिग्री Celsius. तो दोस्तों इस तरह आप इसमें कोई भी वैल्यू लगाकर Fahrenheit को डिग्री Celsius में कन्वर्ट कर सकते हैं। चाहे आप इसमें 5 Fahrenheit लगाएं, चाहे 10 लगाएं, 15 लगाएं, कोई भी निकालें, कोई भी लगाएं, ये जो है आपको इजीली जो आप इससे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए मैं बताता हूं आपको डिग्री Fahrenheit निकालने का। तो डिग्री Fahrenheit निकालने का जो मेरा formula है C into one point eight plus बत्तीस। तो यहाँ पे दोस्तों हमने क्या करना है, डिग्री Celsius जो हमने निकालना है हमने उसकी वैल्यू यहाँ पे डालनी है। तो यानी हमारा अगर हम सपोज अगर हम 40 डिग्री इसको निकालना चाहते हैं तो 40 इंटू वन पॉइंट एट प्लस बत्तीस। तो आइए दोस्तों ये इंटू है, फोर्टी इंटू वन पॉइंट एट, तो दोस्तों आ गया seventy two plus three two, तो दोस्तों ये मेरा आ गया one zero four, one zero four degree Fahrenheit. तो यानी दोस्तों जो मेरी 40 डिग्री Celsius की जो मेरे Fahrenheit में अगर मैंने चेंज करा तो वो मैंने मेरा निकला है 104 डिग्री Fahrenheit. तो दोस्तों ये है वो सिंपल इक्वेशन जिसके द्वारा आप डिग्री Celsius से Fahrenheit में और Fahrenheit से डिग्री Celsius में निकाल लेते हैं, हम इसे निकाल सकते हैं। दोस्तों दो तीन फार्मूले और हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं ताकि आपको उन फार्मूलों के बारे में भी पता रहे। जैसे कि सिंपल सा formula C upon five equal to F minus बत्तीस बटे नाइन। और जो मेरा इसका एक दूसरा formula दोस्तों, अगर मैंने Fahrenheit निकालना है तो वह है C equal to nine upon five plus thirty two, यानी आप इसमें जो है Fahrenheit निकाल सकते हैं। वहीं अगर मैं इसे डिग्री Celsius में निकालना है तो दोस्तों ये है एफ माइनस बत्तीस इंटू फाइव अपॉन नाइन, तो यानी इसके द्वारा आप इसे डिग्री Celsius निकाल सकते हैं। दोस्तों देखिए, मैंने यहाँ पे आपको तीन फार्मूले बताए। नंबर वन formula ये है, नंबर टू formula ये है, नंबर थ्री ये है। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं इसमें जो सबसे जो सिंपल formula है वो दोस्तों ये है, जो मैंने आपको निकाल के भी बताया। तो आप इस फार्मूले का जरूर यूज करिएगा। और अगर आप एयर कंडीशनिंग के फील्ड से हैं तो ये formula आपके लिए बहुत ही काम की चीज़ है दोस्तों। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब के साथ में जो बेल आइकॉन है उसको जरूर प्रेस करना दोस्तों। और अगर आप इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और एयर कंडीशनिंग की फील्ड से हैं तो दोस्तों आप इस चैनल को जरूर देखना, क्योंकि मैं इससे रिलेटेड हिंदी में वीडियोस डेली अपलोड करता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं अपनी नई अगली नई वीडियो में एक नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय, जय हिंद।